नमस्कार friends, RS GYAN YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग university grants commission quality higher education for all ugc net june 2024। इस वीडियो में लेकर आए हैं कि यहाँ जो पे नाउ का ऑप्शन है वो नॉर्मली सबमिट करने के बाद आपके सामने आ जाता है। आप payment का प्रोसेस करते हैं और payment इनकेस फेल्ड हो गया है बट कट भी गया है साथ ही साथ, या फिर सक्सेस हुआ है बट प्रिंट आउट नहीं निकल पाया है। जब डैशबोर्ड पर देख रहे हैं तो वहां पर पे नाउ का बटन फिर से आ रहा है या फिर लिख कर आ रहा है प्लीज वेट 15 मिनट फॉर payment कंफर्मेशन। और जब आप payment status पर क्लिक कर रहे हैं तो वहां payment status failure आ रहा है। लगभग 15 मिनट का समय लगता है payment को मतलब सर्वर को समझने में, तो उसके बाद ही पे नाउ का ऑप्शन जो आपके सामने दोबारा आता है। यदि payment status पर क्लिक करने पर payment सक्सेस हो जाता है तो, तो आपका प्रिंट आउट निकल आएगा। यदि फेलर आ रहा है और स्टेटस अपडेट होने के बाद भी फेलर आ रहा है तो आपको दोबारा payment करना पड़ सकता है, क्योंकि लास्ट डेट अब बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आने वाली है। ऐसे में साइट अच्छी चले तब आप payment का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इसमें तीन ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, एस बी आई है, एच डी एफ सी है और शायद एक आई सी आई भी है। लगभग तीन बैंकों का ऑप्शन है। तो आप अगर H D F C use करेंगे तो आसानी से payment कटेगा और कोई भी एरर इशू मेरी समझ में आपको नहीं आना चाहिए। मैंने आज payment किया तो बड़ी आसानी से हो गया, कोई दिक्कत नहीं आई है। एस बी आई ई पी से आपको प्रॉब्लम्स हो सकती है बट कंफर्म भी नहीं कह सकते, ये तो payment करने के बाद ही पता चल सकता है। बट ईजिली payment करना है तो एच डी एफ सी बैंक का यहाँ जो ऑप्शन मिलेगा आपको उस स्टेप के बाद उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करना होगा पे नाउ से न्यू कैंडिडेट के लिए। जिनका payment कट गया उन्हें तो प्रतीक्षा करनी होगी या फिर हेल्पलाइन नंबर, ईमेल आईडी का तुरंत यूज़ करना होगा जिस दिन payment आपका कटा है। और जो वर्किंग डेज होता है सुबह 10 से लेकर शाम को 6 बजे तक, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। अकाउंट भी चेक करते रहें कि payment रिफंड तो नहीं हो गया है और payment यदि सक्सेस कटा है तो प्लीज़ वेट कर लीजिए। और अगर लास्ट डेट बिल्कुल ही नज़दीक आ चुकी है, एक दिन ही बचा है, तो फिर आप अपने अकॉर्डिंग एक्शन लीजिए, क्योंकि डेट एक्सटेंड होगी या नहीं होगी ये तो बाद में ही कंफर्म होगा। फिलहाल तो टेंशन बनी हुई है। तो चलिए कुछ स्टेप फॉलो करते हैं, शायद आपको इस वीडियो को देखने से समाधान मिल जाए और आपका फॉर्म जो है अपडेट हो जाए। तो यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अगले स्टेप में आप देख पा रहे होंगे एस बी आई ई पी है, H D F C, I C I है। तो आप इस एच डी एफ सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अगला ऑप्शन H D F C bank का आपके सामने है और यहाँ पर क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, नेट बैंकिंग, यू पी आई। तो हमने डेबिट कार्ड से payment किया था, डेबिट कार्ड पर क्लिक किया, कार्ड का नंबर डाला, एक्सपायरी डेट डाली, सी वी वी नंबर डाला, मेक payment पर हमने क्लिक किया है।
ओटीपी को डाला है, मेक payment पर क्लिक करेंगे। अगला स्टेप आपके सामने है, payment सक्सेसफुल हो चुका है। कुछ ही सेकंड के बाद ओके बटन पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर payment जो सक्सेस हो चुका है, ग्रीन बटन यहाँ बन चुका है सक्सेस का और गो टू डैशबोर्ड का बटन भी आ चुका है। गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे, सीधा पहुंचेंगे डैशबोर्ड पर, वहां मिल जाएगा आपको download application form का बटन और वहां से आप कंप्लीट application form को डाउनलोड कर सकते हैं। यदि फॉर्म अपडेट हुआ है या फिर तुरंत फीस आपकी अपडेट हुई है तो इस प्रकार का प्रोसेस करके आप यहाँ तक पहुँच सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर देखिए, एक ट्रांजैक्शन मैंने एस बी आई ई पे से किया था जो कि फेलर हुआ था। तो यहाँ जब हमने अपडेट स्टेटस पर क्लिक किया था payment failure ही आ रहा था, चूंकि payment नहीं कटा था। बट यहाँ जो है गो टू डैशबोर्ड बटन है, यहाँ पर आपको मिल रहा था कि प्लीज़ वेट 15 मिनट्स, उसके बाद यहाँ पे का ऑप्शन एक्टिवेट होगा। ये एक सुविधा यहाँ कर दी गई है। उससे पहले आप पे नाउ बटन नहीं कर सकते हैं। उससे ये है कि आपको दोबारा payment करने से बच सकते हैं। वो ऐसे बच सकते हैं, देखिए यदि ये ऑप्शन नहीं आता कि 15 मिनट तक वेट करें उसके बाद ही payment का ऑप्शन आएगा, तो आप हो सकता है तुरंत payment करते हो और आपका दोबारा payment कट जाता और आपका नुकसान हो जाता। तो यहाँ जब तक एक कंप्यूटर सिस्टम बना दिया गया है, 15 मिनट जब होंगे तभी पे नाउ का बटन आएगा, तब तक आपका फीस payment अपडेट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और आप लॉगिन करके अपडेट स्टेटस पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि मेरा payment अपडेट हुआ है नहीं हुआ है। और रेड बटन यहाँ हाईलाइट हो जाता है 15 मिनट के लिए, तो उसके बाद ही पे का ऑप्शन एक्टिवेट होगा, तभी आप दोबारा payment कर पाएंगे। बात यहाँ थोड़ी सी कर लेते हैं। देखिए जैसे payment कट गया है या सक्सेस हो गया, फील्ड हो गया, कुल मिला के बैलेंस कटा है और अपडेट स्टेटस करने पर अपडेट भी नहीं हो रहा है। यदि अपडेट हो गया है तो, तो आप प्रोसेस करके फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। अब अपडेट ही नहीं हुआ है तो फिर इसके लिए थोड़ी टेंशन बढ़ जाती है। हेल्पलाइन नंबर का यूज़ करेंगे, कस्टमर केयर का यूज़ करेंगे, ईमेल आईडी का यूज़ करेंगे, उसी दिन यूज़ करेंगे, वर्किंग डे में यूज़ करेंगे। और लास्ट टाइम नज़दीक आ चुका है तो ऐसे में आपको साइड का इंतजार करना चाहिए, तब payment करना चाहिए। कट गया है अब तो अब क्या कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें थोड़ा एक टेंशन थोड़ा बनाती हैं, बट थोड़ा धैर्य रखना होगा आपको। अब आपके पास 3 दिन है तो आप 24 घंटे का वेट कर लीजिए, अपना अकाउंट चेक कर लीजिए। यदि payment सक्सेस कटा है तो अपडेट फ्रेंड्स ज़रूर होगा, और इनकेस फंस भी जाता है तो उसके लिए आप वो सेल्फ सोच सकते हैं आपको करना क्या है, क्योंकि लास्ट टाइम है, डेट मांगेंगे एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, ये सब कहना मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा समझदारी से काम करें जिससे कि payment आपका अपडेट हो जाए। बट यहाँ 15 मिनट का टाइम दिया जाता है, तभी आप दोबारा payment कर सकते हैं। उस टाइम अगर साइड से अपडेट हो जाता है कोई स्टेटस तो आपको दोबारा पे नहीं करना पड़ सकता है। फिलहाल जब सिचुएशन ज़्यादा गंभीर हो तो ऐसे में हेल्पलाइन नंबर का तुरंत यूज़ करें। तो कुल मिलाकर यहाँ जब payment सक्सेस हुआ है तो अब ऐसे में क्या करना होगा, गेट टू डैशबोर्ड पर जाएंगे और जाने के बाद आपको प्रिंट आउट का ऑप्शन मिल जाता है। जब भी payment अपडेट होगा तो आपके सामने payment सक्सेस का स्टेटस मैं दिखा चुका हूं, और जब गो टू डैशबोर्ड पर आएंगे तो इस प्रकार के ऑप्शंस आपके सामने होंगे, registration completed, application form completed, fees completed, और download application form का बटन भी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ से क्लिक करके तुरंत आप अपना प्रिंट आउट डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है फीस कट गई आप सोच रहे हो कि मेरा तो सक्सेस हो ही जाएगा, नहीं।
जब तक जो ट्रांजैक्शन स्टेटस मैंने अभी आपको दिखाया वहाँ पर सक्सेस होना चाहिए और गो टू डैशबोर्ड पर आके इस प्रकार के जो स्टेटस देख रहे हैं, complete complete complete, download application form का बटन, ये सारी चीज़ें आपके सामने होनी चाहिए। फाइनल प्रिंट आउट जरूर हाथ में होना चाहिए, तभी आपका फॉर्म जो है सक्सेसफुल माना जाएगा। यदि कोई समस्या लग रही तो आप comment लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।